आज मैं लेकर आई हूँ न्यूस पेपर कटिंग जिसे आप अपनी अलमारियों में बिचा सकते हैं आपको ऐसे ही पेपर को फोल्ड करते जाना है आपको इसकी ज्यादा चोड़ाई नहीं रखनी है ज्यादा चोड़ाई रखने से इसकी डिजाइन समझ में नहीं आएगी इतना ही पतला करना इसको और सामने से इसमें कट लगा देना है इस तरीके से ही इसमें पीछे से भी कट लगाना है आप समल कर आपको इसको ज्यादा नहीं कट करना है अब इधर से भी लगा दीजिए दो कट अब यहां पर आपको छोटे-छोटे कट करने जादा बड़े कट नहीं करने बारिक-बारिक करने यह देखें कि कटिंग हो गई आप इसे कलर पेपर पर भी कर सकते हैं मैं आगे जाकर कलर पेपर कटिंग भी लेकर रहूंगी अब चलिए इसको घर में भी बिचा कर देखते कैसा लगता है यह आगे से आपको ऐसे इसको दवा देना है क्योंकि उठ रहा है सामने से अब इस पर अपन कुछ समान रख कर देखते हैं इस तरीके से आप और भी अलमारियों में बिचा सकते हैं जहां आपको कुछ सामान रखना है यह देखिए कितना सुन्दर लग रहा है इस तरीके से आपको जहां भी कुछ भी जगर पर बिचाना हो आप बिचा सकते हैं और भी ऐसी वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें मेरी वीडियो को शेयर करें अगर कुछ भी सुझाओ है तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हैं थैंक यू फूर वोचिंग माई वीडियो